Hello everyone, let's continue with the Hindu vocab. The first word is feud. देखिए feud का मतलब होता है अगर दो लोगों के बीच में या दो ग्रुप के बीच में अगर बहुत सीरियस आर्ग्यूमेंट चल रहा हो ना, जो काफी लंबे समय तक चल रहा है, ठीक है, उसे फ्यूड कहा जाता है। आप खानदानी दुश्मनी को भी ना फ्यूड कह सकते हैं। So angry and serious argument between two people और group that continues over a long period of time. तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? डिस्प्यूट। एंटोनिम क्या हो जाएगा? हार्मनी और एकॉर्ड। आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। Because of a family feud, they did not see each other for a decade. The next one is combat. Combat का मतलब होता है लड़ाई, संघर्ष, विशेषतः युद्ध में उसे ही कॉम्बैट कहा जाता है, यानी कि fight specially in a war. तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? फाइट। एंटोनिम क्या हो जाएगा? सरेंडर। आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। Police are planning sterner measures to combat crime. The next one devastating. Devastating का मतलब होता है कोई ऐसी चीज जो सब कुछ बर्बाद कर देना, उसे ही डिवास्टेटिंग कहा जाता है। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? डिजास्ट्रस। एंटोनिम क्या हो जाएगा? नॉन डिस्ट्रक्टिव। आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। It was a devastating flood. The next one is lacunae. देखिए लकूना का ना प्लूरल फॉर्म है, तो लेक्यूनाई का मतलब होता है ब्लैंक गैप और मिसिंग पार्ट, यानी कि ना खामियां, उसे ही लेक्यूनाई कहा जाता है। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? डेफिशिएंसी। एंटोनिम क्या हो जाएगा? अबंडेंस। आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। The story's plot was missing, creating a lacuna in the middle of the text. The next one is dynamic. देखिए डायनामिक का मतलब होता है if a person, place or thing is energetic and active, then it is dynamic. यानी कि अगर कोई पर्सन, प्लेस या चीज अगर एनर्जेटिक है, एक्टिव है, तो मतलब कि वो डायनामिक है। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? एनर्जेटिक। एंटोनिम क्या हो जाएगा? स्लगिश। आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। She is young and dynamic and will be a great addition to the team. The next one is bedevil. Bedevil का मतलब होता है to confuse, annoy or cause problems or difficulties for someone or something. यानी कि किसी को कंफ्यूज कर देना, किसी को परेशान करना, किसी के रास्ते में ना अड़ंगा लगाना, प्रॉब्लम्स क्रिएट करना, डिफिकल्ट कर देना उसकी लाइफ, उसे ही बी डेविल कहा जाता है। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? अफ्लिक्ट। एंटोनिम क्या हो जाएगा? हेल्प। आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। The expedition was bedeviled by bad weather. The next one topography. Topography का मतलब होता है the physical appearance of the natural features of an area of land, specially the shape of its surface, उसे ही टोपोग्राफी कहा जाता है। यानी कि ना किसी क्षेत्र की प्राकृतिक विशेषताएं, विशेषतः नदियों, पर्वतों आदि की स्थिति।
आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। The topography of the rivers basin has changed significantly since the flood. The next one is inundation. Inundation का मतलब होता है an over abundance of something is an inundation. यानी कि ना किसी भी चीज का अगर ना बहुत ज्यादा मात्रा में अगर वो चीज है ना आ जाए, मतलब उस चीज का अगर ना सैलाब उमड़ा है ना, तो उसे ही इनअंडेशन कहा जाता है। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? फ्लड। एंटोनिम क्या हो जाएगा? ड्रॉट। आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। The town is preparing for the annual inundation of tourist. The next one, terminology. Terminology का मतलब होता है terminology is vocabulary associated with a certain field of study, profession और एक्टिविटी। यानी कि ये ना वो वोकैबुलरी होता है कि अगर आप एक पर्टिकुलर फील्ड से एसोसिएटेड है ना तो उससे रिलेटेड वोकैबुलरी। एग्जाम्पल, अगर आप लॉयर हैं तो लीगल टर्म्स वाला वोकैबुलरी हो गया, अगर आप मेडिकल फील्ड से एसोसिएटेड है तो मेडिकल वोकैबुलरी हो गया, तो उसे टर्मिनोलॉजी कहा जाता है। आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। I don't understand scientific terminology. The next one is attributed. Attributed का मतलब होता है to believe that something was caused or done by somebody or something, उसे ही एट्रिब्यूटेड कहा जाता है। आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। Her success can be attributed to three main factors. The next one, barrages. Barrages का मतलब होता है continuous attack on a place with a large number of guns, यानी कि ना किसी स्थान पर बंदूकों से लगातार गोलियों की वर्षा करना, उसे ही बैराजेस कहा जाता है। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? बम्बार्डमेंट। आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। The two fighters were driven off by a barrage of anti aircraft fire. और एक मतलब होता है a large number of questions, comments, etc. directed at a person very quickly. यानी कि किसी व्यक्ति पर प्रश्नों के, टिप्पणियों की आदि की बौछार कर देना, उसे भी बैरेजेस ही कहा जाता है। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? टॉरेंट। आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। He was faced with a barrage of angry questions from the floor. The next one is elide. Elide का मतलब होता है टू ओमिट और to get rid of it, यानी कि अगर आप किसी चीज से छुटकारा पाना चाहते हैं या किसी चीज को अगर आप ड्रॉप करना चाहते हैं ना, तो आप ये वर्ड एलाइड यूज करेंगे। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? ड्रॉप। आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। The T in often may be elided. Next one is shrift. देखिए श्रिफ्ट का मतलब होता है the noun shrift is used to describe the act of confessing specially to a priest. देखिए आपने बहुत बार ना मूवीज में देखा होगा कि लोग है ना चर्च में जाते हैं, वहां पे जो फादर होते हैं ना उनके सामने अगर उन लोगों ने कुछ भी गलत किया है लाइफ में जिसका वो बोझ लेकर ना चल रहे हैं ना, तो वो वहां पे उन लोग है ना कन्फेस कर लेते हैं, यानी कि ना अपना उन लोगों ने अगर कोई पाप किया हो लाइफ में तो उसको वहां पे लोगों ने स्वीकार कर लेते हैं, उसे ही श्रिफ्ट कहा जाता है। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? एब्सोल्यूशन। आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। Although the man wasn't sure if he truly believed in God, his Catholic upbringing led him to continue going to confessional and seeking shrift for his sins. The next one is frequent. Frequent का मतलब होता है कोई भी चीज अगर बार बार हो रही हो ना तो उसे फ्रीक्वेंट कहा जाता है। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? रिपीटेड। एंटोनिम क्या हो जाएगा? Irregular. The next one is instance. Instance का मतलब होता है एग्जाम्पल, उदाहरण, उसे ही इंस्टेंस कहा जाता है। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? इलस्ट्रेशन। आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। This is just one instance of his repeated failure to do what he promised. Next one is countering. Countering का मतलब होता है टू रिप्लाई और रिएक्ट टू क्रिटिसिज्म, यानी कि आलोचना का जवाब देना, प्रतिक्रिया या विरोध करना, उसे ही काउंटरिंग कहा जाता है। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? अपोजिंग। एंटोनिम क्या हो जाएगा? टॉलरेंट। आप इसे अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। When criticisms were made of the school's performance, the parents group countered with details of its exam results. That's it for today. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.